क्या dinosaur सच में हुआ करते थे? और अगर हुआ करते थे तो वो कहाँ पे रहते थे, किस प्रकार से उनका रिप्रोडक्शन होता था, कैसे वो नेस्टिंग करते थे? ये सारे सवाल आपके मन में कभी ना कभी तो आए ही होंगे। एंड यही सवाल है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के मन में भी आए और वहां के कुछ रिसर्चर्स जो हैं उन्होंने इस पर रिसर्च किया और फिर एक रिपोर्ट जो है वो आपके सामने लेकर आए हैं। इस पर्टिकुलर रिपोर्ट की कुछ फाइंडिंग्स हैं, क्या है ये सारी चीजें वो जानेंगे आज, और ये भी जानेंगे कि आखिर ये पर्टिकुलर जो dinosaurs थे ये कहां पे हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा पाए गए। क्या वो आपका नॉर्दर्न एरिया है, क्या वो आपका सदर्न एरिया है, क्या वो आपका ईस्टर्न एरिया है, या फिर आपका वेस्टर्न एरिया है? एंड अगर ये है तो आखिर उसके पीछे का कारण क्या है कि क्यों ये उन्हीं इलाकों में पाए जाते थे। ये सारे के सारे डाउट्स आज यहां इस सेशन में हम खत्म करने वाले हैं। My name is Aditya Rai and I welcome you all to this amazing session जहां पर हम डील करेंगे about this particular research. And इस चैनल का नाम है the CLAT and other law entrance examination by Adda247। So अगर अभी तक आपने सेशन को लाइक नहीं किया है, please do hit that like button and also do hit the subscribe button. तो आइए जल्दी से जानते हैं कि आखिर हुआ क्या है। पूरा मसला यह कहता है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने रिसर्च किया है और इस रिसर्च में they have found some fossils. Fossils किस चीज के सर? Fossilised eggs जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं। कितने? ओवर 250 एग्स। और ये किसको बिलोंग करते थे? ये बिलोंग करते थे dinosaurs को। लेकिन ये कहां पर पाए गए हैं? ये पाए गए हैं एग्जैक्टली अभी हमारे यहां Central India में। Central India में तो आपको पता होना चाहिए which is the area that we are talking about. Is it the north, is it the south, is it the east, is it the west? No sir, we are talking about the central India. And अगर आपने करंट अफेयर्स को थोड़ा सा फॉलो कर रखा है और आप डेडिकेटेडली न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि even in central India, specially the area of Madhya Pradesh, जहां पे हम बात करते हैं धुआंधार की, जहां पे हम बात करते हैं जबलपुर शहर की, जहां पर हम बात करते हैं मार्बल रॉक्स की, जी हां, वहां पर नर्मदा नदी के तट पर ये जो शेल्स हैं ये हमको फॉसिल, फॉसिल्स हैं हमको देखने को मिले हैं। तो आइए जानते हैं आगे इस पूरी स्टडी के बारे में। तो यहां आपको बताया जा रहा है कि जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने अप्रॉक्सीमेटली 92 नेस्ट्स जो हैं वो फाउंड किए हैं and at the same time 256 के अराउंड आपको यहां पर fossilised eggs देखने को मिलेंगे। बट ये किसके हैं?
कौन से प्रकार के dinosaurs के हैं, तो वो जो नाम दिया गया है that name is Titanosaurus. Titanosaurus. ये टाइटेनोसॉर्स क्या होता है? dinosaurs तो सुना था, बट टाइटेनोसॉर्स भी कुछ होता है क्या? जी हाँ, टाइटेनोसॉर्स जो है ये नाम दिया गया है एक ब्रीड ऑफ, एक काइंड ऑफ, एक species of whom? Sir dinosaurs. And इसकी खासियत क्या है? These are the largest dinosaurs to have ever lived. ठीक है, I repeat, these are the largest dinosaurs to have ever lived. And ये पूरी की पूरी रिपोर्ट जिसकी हम बात कर रहे हैं इसको पब्लिश किया गया है PLOS1 नाम के एक जर्नल में with the title new late Cretaceous titanosaur pod dinosaur egg clutches from the lower Narmada valley. कहां की बात की जा रही है? अगेन नर्मदा वैली की यहां पे बात की जा रही है। जैसा कि अभी आपको बताया, when we are talking about Narmada, basically we are talking about the area जो कि नर्मदा नदी के अराउंड, यानी कि हमारा जबलपुर एरिया जो है उसकी यहां पर जिक्र किया जा रहा है। अब आते हैं आगे और समझते हैं कि यहां पर क्या हुआ है। तो इस पूरे के पूरे सिनेरियो में जो हमको एग्स मिले हैं उससे कहीं ना कहीं हमने dinosaurs के बाकी के जो एक्टिविटीज हैं उनको भी ट्रेस करने की कोशिश करी। फॉर एग्जाम्पल कि वो रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, फॉर एग्जाम्पल उनका क्या पेरेंटल बिहेवियर था, क्या वो कॉलोनियल नेस्टिंग करते थे या फिर अपने एग्स अलग-अलग जगह जाकर जो है ले करते थे। ये सारी चीजें जो हैं वो हमको इस पर्टिकुलर स्टडी में देखने को मिली। एंड जो हमने पाया वो चीजें क्या थी? पॉइंट नंबर वन, सबसे पहले हमने ये पाया कि there were six different types of egg species, छह अलग-अलग प्रकार के एग स्पीशीज थे। इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है कि even amongst them there was diversity, there was diversity. बहुत सारे अलग-अलग किस्म के जो हैं वो हमको species with in this particular, uh, dinosaur का कैटेगरी देखने को मिली है। इसके अलावा जो सेकंड फाइंडिंग थी वो ये थी कि ये जो एग्स हमने पाए हैं वो कैसे एग्स हैं? ये मल्टी शेल्ड एग्स हैं, मल्टी शेल्ड, और इनको नाम क्या दिया गया है? Ovum in ovo eggs, ovum in ovo eggs. तो बेसिकली ये एग्स किस प्रकार के होते हैं? जिसमें बहुत सारे शेल्स जो हैं वो अलग-अलग मल्टी लेयर्ड शेल्स जो हैं वो देखने को मिले हैं। अब बात आती है कि ये इतना खास क्यों है? तो आपको बता दें ये इसलिए इतना खास है क्योंकि ऐसे जो एग्स होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसमें देखे गए हैं? Only and only in birds, only and only in birds. ठीक है, चलिए अब आते हैं आगे और क्या देखा गया। इसके अलावा कुछ और भी फाइंडिंग थी। क्या थी वो फाइंडिंग? ये देखा गया कि there were multiple eggs which were laid, multiple eggs.
इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है कि जो टाइटेनोसॉर्स थे they had adopted colonial nesting. Colonial एक साथ आके एक जगह जो है एग्स को ले करते थे, उसके बाद वो चले जाते थे। Why am I using the term चले जाते थे? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि इनका पेरेंटल बिहेवियर जो था सुपरविजन का या केयर का, वो यहां पर देखने को नहीं मिला है, for obvious reasons. And what is that obvious reason? जैसा कि आपको पता है ये इतने बड़े एनिमल्स हैं, इन्होंने अपने एग्स ले करे हैं। अब अगर ये उनको देखने के लिए वापस आते हैं, इट इज क्वाइट पॉसिबल कि जब ये चल रहे होंगे, जब ये वॉक कर रहे होंगे, उन स्थिति में ऐसा हो सकता है कि ये पूरे के पूरे एग्स को ब्रेक डाउन कर दें, जिससे कि एग्स को नुकसान पहुंच सकता है। इन्हीं कारणों से क्या हुआ, इन्हीं कारणों से ऐसा हमने पाया कि इनमें सुपरविजन जो है वो देखने को नहीं मिल रहा है। कैसा सुपरविजन? पेरेंटल सुपरविजन या केयर जो है इनका इंटीग्रल पार्ट नहीं है। ठीक है, अब आते हैं आगे। क्वेश्चन ये आता है कि sir why do we, why do we feel कि ये सिर्फ सेंट्रल एशिया, Central India में ही क्यों पाए जा रहे हैं? Why is it not so कि ये अलग-अलग एरियाज में भी पाए जा रहे हैं? तो इसके पीछे जो कारण दिया गया है वो ये है कि आपको पता होना चाहिए इंडियन प्लेट के बारे में। अब सवाल उठता है सर ये इंडियन प्लेट क्या चीज है? तो आपको पता होना चाहिए कि जैसा इंडिया वर्ल्ड का मैप आप आज को आपको आज दिख रहा है, इंडिया का मैप हमेशा से ऐसा नहीं था। रादर पूरा का पूरा वर्ल्ड जो है वो दो हिस्सों में बटा हुआ था। एक जो सुपर कॉन्टिनेंट था, यानी पूरा का पूरा लैंड मास एक जगह था, एंड उसके अलावा आपको अराउंड दैट पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट पूरा का पूरा वाटर बॉडी का मास दिखता था। तो वो जो वाटर बॉडी का मास था, that is what is known as Panthalassa. Panthalassa उसको नाम दिया गया था। तो यहां पर आप जो देख सकते हो ये पूरा water body, this was named as Panthalassa. And आपको जो पूरा ये लैंडमास एक, एक लैंडमास था सुपर कॉन्टिनेंट, इसको नाम दिया गया था पेंजिया। पेंजिया। अब हुआ क्या, ये जो पर्टिकुलर पेंजिया था ये दो हिस्सों में टूटा। एक हिस्सा जो था दैट इज नोन एज, जो नॉर्थ में होता है लॉरेशिया, और नीचे वाला is what is known as Gondwana. Gondwana. And ये जो गोंडवाना लैंड है इससे ही अलग-अलग continents because of the movement of plates इस प्रकार से टूट कर निकले हैं। ठीक है, एंड आपको ये जानकर खुशी होगी कि इंडिया जो है, जो आज आपको कुछ इस प्रकार से दिखता है, that was a part of, ये देख सकते हो आप, this is the Indian plate, ये जाकर ऊपर जुड़ी है। So it was a part of which land mass? Sir it was a part of the Gondwana land mass. But हम ये सब चीजें क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि since we are talking about the Gondwana land mass, आपको ये पता होना चाहिए यही वो लैंड मास है जिसमें आपको अफ्रीका भी देखने को मिला है, जिसमें आपको मेडागास्कर भी देखने को मिलता है।
एंड यही वो रीजन्स हैं जहां पर हमने हमेशा पाया है कि dinosaurs या फिर ऐसे वाइल्ड एनिमल्स का प्रेजेंस देखा गया है। And since both of these things, the Indian plate and the African plate, were part of the same unit at one moment of time, that is why that is why we consider कि यही वो चीज है जो ऊपर जाकर इंडियन प्लेट में तब्दील हुई। एंड इन्हीं कारणों की वजह से जब ये ऊपर जाके ल-, जो हमारा यूरोप का एरिया है, एशिया का एरिया है, उससे जाकर टकराई, तब हिमालयाज बने। एंड यही वो प्रोसेस है जो यहां से सारे के सारे रिमेन्स को वो लेकर अपने साथ ऊपर गई है। ठीक है, so this is the thing जो यहां पर एज अ रीजनिंग दी गई है। अब बात की जाती है Central India की, तो इंडिया में बताया जा रहा है that India has been a hot spot for finding dinosaur fossil, fossils for over the decades. First time dinosaur bones जो है वो फाउंड किए गए थे कब? 1822 में by captain William Sleeman of East India Company. ये जो बोन्स हैं ये डिस्कवर कहां हुए थे sir and ma'am? Again near Jabalpur, near Jabalpur, and it belong to titanosaur. Titanosaurs कौन है? जो कि सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़े dinosaurs जो हैं उनको टाइटेनोसॉर नाम दिया गया है। हाउएवर बताया जा रहा है कि इनके अलावा भी एविडेंसेस देखे गए हैं। कहां पर? राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, तमिलनाडु, ये सारे रीजन्स में समय-समय पे हमने स्टडीज के दौरान पाए हैं इस प्रकार के dinosaurs के रिमेन्स। ठीक है, सो आई बिलीव आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। With this, we have come to an end to the topic, and for those who wish to crack law entrance examinations, you have come to the right platform. ये है वो प्लेटफॉर्म जहां पर आपको सारे law entrance examination, specifically CLAT and AILET की तैयारी करवाई जाती है। We have some of the courses over here जो कि आप Adda247 की वेबसाइट पे जाके अंडर ग्रेड कैटेगरी के अंदर बाय कर सकते हैं। इफ इन केस आपको लगता है कि मुझे लीगल रीजनिंग और लॉ स्पेसिफिकली पढ़ाई करनी है, so this is the batch which is for you. It cost near about 19,000, but again इतना पैसा देने की आपको जरूरत नहीं है। ब्रह्मास्त्र का उपयोग करें। What is the Brahmastra? Y692 एक कोड आपको जो है वो लगाना है। जैसे ही आप ये कोड लगाएंगे Y692, ये कॉस्ट जो है वो नियर अबाउट 3500 के अराउंड आ जाएगी, क्योंकि आपको देखने को मिलेगा क्या, 80% का ऑफ आज और कल, ये 2-3 दिन। चूंकि आपको पता होना चाहिए कि एक डिस्काउंट ड्राइव चल रही है जिसकी मदद से आप यूज कर सकते हैं इस कोड को और आपको 80% ऑफ देखने को मिलेगा हमारे सारे लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बैचेस में। एट द सेम टाइम अगर आप क्लैट एलेट की तैयारी कर रहे हैं, you can take this course. Again the cost is very high. करना क्या है, कोड लगाइए, जैसे ही आप कोड लगाएंगे ये कॉस्ट आपकी आ जाएगी nine thousand six hundred rupees only, only. So definitely ये आपको मदद करेगा आपके एग्जामिनेशन में। हार्डली इलेवन मंथ्स बचे हैं तो आपको मेहनत ज़्यादा करनी है। एट द सेम टाइम अगर आप स्पेसिफिकली DU L L B, M H C E T वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, then definitely this is the course for you. Again you can visit our website and see all different courses which are curated for your competitive exam preparation. With this, my name is Aditya Rai, I am signing off. Take care.